हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को Punjab engineering college PEC Chandigarh की 2023 की डिटेल में ब्रांच वाइज प्लेसमेंट्स बताऊंगा। बीटेक की जितनी भी ब्रांचेज हैं सबका average package, median package, highest package, lowest package, कितने स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं, उनमें से कितने प्लेस्ड हुए 2023 बैच के लिए बताऊंगा। PEC Chandigarh, जिसको Punjab Engineering College भी बोलते हैं और जो जीएफटीआई कैटेगरी में आता है। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बीटेक एरोस्पेस इंजीनियरिंग की बात करते हैं। यहाँ पर 30 स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं प्लेसमेंट के लिए, मतलब कि 30 स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया है प्लेसमेंट के लिए 2023 बैच में। उसके से उसमें उसके अंदर 15 स्टूडेंट्स ही प्लेस्ड हो पाए हैं जून तक के डेटा में। अब बाद में प्लेस्ड हुए होंगे, उनका डेटा इन्होंने अपने वेबसाइट पर नहीं दिया है। जैसे ही वो बताएंगे मैं आपको वीडियो लेकर आ जाऊंगा। तो यहाँ पर 50% प्लेसमेंट रेट हुई है। और बात करें पैकेज का, तो यहाँ पर एवरेज पैकेज 9.8 लैक्स पर एनम का है एरोस्पेस का। मीडियन पैकेज की बात करें 9.7 लैक्स पर एनम का है। हाईएस्ट पैकेज यहाँ 19.05 लैक्स पर एनम का है। और वहीं बात करें लोवेस्ट पैकेज का, तो वो 7.7 लैक्स पर एनम का है। इससे नीचे का प्लेसमेंट हुआ ही नहीं है सेवन से 7.7 से, तो पैकेज अच्छा है। और बात करें प्लेसमेंट रेट का, तो वो भी डिसेंट है ब्रांच के अकॉर्डिंग। और ये one of the best GFTI है, इस बात का ध्यान देना है आपको। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर नेक्स्ट ब्रांच जो कि है सिविल इंजीनियरिंग। सिविल की बात करें तो यहाँ पर 83 स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया है। ऐसी ब्रांचेस के जो बैच साइज होता है थोड़ा बड़ा होता है, और यहाँ पर 83 में से 39 स्टूडेंट्स ही प्लेस्ड हुए हैं जून तक के डेटा में। मैं बार बार जून इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि प्लेसमेंट कंटिन्यू है और कंप्लीट हो चुकी है वैसे अभी तक, बट इन्होंने अपडेट नहीं किया है। पैकेज की बात करें तो एवरेज पैकेज यहाँ पर 9.53 लैक्स पर एनम का गया है। और मीडियन पैकेज की बात करें तो 8.8 लैक्स पर एनम का है। मैक्सिमम पैकेज मतलब हाईएस्ट पैकेज 19.05 लैक्स पर एनम का है, वही जो एरोस्पेस का था, तो आई थिंक सेम कंपनी की तरफ से हो सकता है। और लोवेस्ट पैकेज यहाँ 4 लैक्स पर एनम का है। अब नेक्स्ट यहाँ पर बात कर लेते हैं कंप्यूटर साइंस की, और अमेजिंग प्लेसमेंट है, बिल्कुल टॉप एनआईटीज जैसी। जानते हैं कंप्यूटर साइंस के अंदर 119 स्टूडेंट्स ने प्लेसमेंट के लिए रजिस्टर किया है 2023 बैच में। उस उसमें 115 प्लेस्ड हो चुके हैं। मतलब यार सोचो जून तक में ही इतने सारे प्लेस्ड हो गए, सिर्फ 4 रह रहे हैं, तो कमाल की प्लेसमेंट रेट है। ऑब्वियसली टॉप ब्रांच है यहाँ पर। और वहीं पैकेज की बात करें, सैलरी पैकेज, तो यहाँ पर एवरेज पैकेज जो है वो 23.95 लैक्स पर एनम का है। अदर डेटा में 24.24 है, बट इस बात का ध्यान देना है ये जून 2023 तक का डेटा है, चेंज होता रहता है, वो अप्रोक्स 24 लाख का है। मीडियन पैकेज यहाँ 17.75 लैक्स पर एनम का है, मैक्सिमम पैकेज 83 लैक्स पर एनम का है और लोएस्ट पैकेज 7.6 लैक्स पर एनम का है। तो कमाल की प्लेसमेंट है, one of the best GFTI में आता है। मतलब यार और टॉप के दो ही तीन जीएफटीआई है, जैसे कि बिट मेसरा हो गया। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की, बीटेक इलेक्ट्रिकल की।
बीटेक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के अंदर 109 स्टूडेंट्स ने प्लेसमेंट के लिए रजिस्टर किया है 2023 बैच में। उसके अंदर 86 स्टूडेंट्स अभी तक प्लेस्ड हैं जून तक के डेटा में। ये वीडियो नवंबर में ला रहा हूँ, इवन अभी तक इन्होंने अपने वेबसाइट पर जून तक का ही डेटा रखा है, बहुत से कॉलेजेस ने अभी तक अपडेट नहीं किया है। सैलरी पैकेज की बात करें यहाँ तो 15.27 लैक्स पर एनम का एवरेज पैकेज है। मीडियन पैकेज की बात करें तो 13 लैक्स पर एनम का है। वहीं बात करें मैक्सिमम पैकेज का तो वो 51.03 लैक्स पर एनम का है और लोवेस्ट पैकेज यहाँ पर 5 लैक्स पर एनम का है। तो पैकेज भी अच्छा है, प्लेसमेंट रेट भी बहुत अच्छा है। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन की। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के अंदर 119 स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया है बीटेक में 2023 बैच में। उसके अंदर 93 स्टूडेंट्स प्लेस्ड है, तो प्लेसमेंट रेट भी अच्छी बोलूंगा, डिसेंट है, एवरेज है ब्रांच के अकॉर्डिंग, क्योंकि इसके अंदर 90 प्लस परसेंटेज रहता ही है। वहीं सैलरी पैकेज की बात करें तो 20.38 लैक्स पर एनम का एवरेज पैकेज है, जो कि कमाल का है, मतलब यार टॉप एनआईटीज जैसी प्लेसमेंट है। वहीं बात करें इसके मीडियन पैकेज का तो वो 17.75 का है, जस्ट कंप्यूटर साइंस का है। तो I think जो मीडियन पैकेज वाला जो कंपनी है वो सेम सेम कंपनी है दोनों ब्रांच के लिए। वहीं बात करें इसके मैक्सिमम पैकेज का तो अगेन 83 लैक्स का है, जो कि सीएस का गया हुआ है, तो सेम कंपनी की तरफ से हो सकता है। और मिनिमम पैकेज यहाँ पर 4 लाख का है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के लिए। नेक्स्ट यहाँ पर जो नेक्स्ट ब्रांच है वो है मैकेनिकल इंजीनियरिंग, और इसके अंदर भी मतलब यार बहुत ही अच्छा कॉलेज है और प्लेसमेंट भी अच्छी है। तो ऑब्वियसली इसके अंदर सभी ब्रांचेस जैसे एनआईटीज का होता है, सीएस का पैकेज हाई और लोअर ब्रांचेस का पैकेज, मतलब ओवरऑल वैसे ही प्लेसमेंट्स हैं। मैकेनिकल की बात करते हैं। बीटेक मैकेनिकल के अंदर 93 स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया है 2023 बैच में प्लेसमेंट के लिए। उसके अंदर 66 स्टूडेंट्स प्लेस्ड हैं, तो प्लेसमेंट रेट अच्छी बोलूंगा, डिसेंट बोलूंगा। सैलरी पैकेज की बात करें तो एवरेज पैकेज यहाँ 10.05 लैक्स पर एनम का है, मीडियन पैकेज यहाँ 8.9 लैक्स पर एनम का है और मैक्सिमम पैकेज यहाँ पर 40.1 लैक्स पर एनम का है और लोवेस्ट पैकेज 4.8 लैक्स पर एनम का है। प्लेसमेंट रेट देखो कम है वैसे, और अभी कंटिन्यू है तो थोड़ी बहुत और प्लेसमेंट रेट इंक्रीज होगी, थोड़े बहुत और प्लेसमेंट्स बढ़ेंगे। और 2022 का भी अगर डेटा चाहिए तो डिटेल में है उसकी मेरे पास, कमेंट करना अगर आप चाहते हो देखना तो। नेक्स्ट यहाँ पर जो ब्रांच है वो है बीटेक मेटलर्जी। इसके अंदर 42 स्टूडेंट्स ने प्लेसमेंट के लिए रजिस्टर किया है 2023 बैच में। उसके अंदर 25 स्टूडेंट्स प्लेस्ड हैं, तो अप्रॉक्स जो प्लेसमेंट रेट है वो 55% से ऊपर है I think, क्योंकि मैं कैलकुलेट मैंने नहीं किया है। और सैलरी पैकेज की बात करें तो यहाँ पर एवरेज पैकेज 11.56 लैक्स पर एनम का है, मीडियन पैकेज यहाँ 11.16 लैक्स पर एनम का है, मैक्सिमम पैकेज यहाँ 19.05 का है जो कि एरोस्पेस और सिविल का था, और लोवेस्ट पैकेज यहाँ 5 लैक्स पर एनम का है। ये हमारा डेटा था मेटलर्जी का। अब नेक्स्ट जो ब्रांच है वो है प्रोडक्शन इंजीनियरिंग, उसकी तरफ चलते हैं।
इवन इस कॉलेज के अंदर ब्रांचेस भी बहुत सारी हैं, जैसा कि एक टॉप एनआईटीज या टॉप आईआईटीज में होता है। बीटेक प्रोडक्शन की बात करें 26 स्टूडेंट्स ने प्लेसमेंट के लिए रजिस्टर किया है और उसके अंदर 21 स्टूडेंट्स प्लेस्ड हैं। सो, इसका प्लेसमेंट रेट भी बहुत अच्छा है। वहीं सैलरी पैकेज की बात करें तो एवरेज पैकेज यहाँ बीटेक प्रोडक्शन का 11.04 लैक्स पर एनम का है। मीडियम पैकेज यहाँ 10 लैक्स का है। मैक्सिमम 19.05 का अगेन मेटलर्जी सिविल एरोस्पेस वाला, और मिनिमम पैकेज यहाँ 5 लैक्स पर एनम का है। तो ये था प्रोडक्शन, बीटेक प्रोडक्शन का डिटेल। वैसे इस कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए बहुत कम रैंक चाहिए, मतलब अगर आपकी रैंक इतनी अच्छी ना हो तो भी आपका एडमिशन मिल जाएगा इसके अंदर। सो, कितनी रैंक चाहिए आप मेरी ये वाली वीडियो जाकर देख सकते हो, उसके अंदर डिटेल में बताया है आपकी कैटेगरी में जितनी ये सबकी कैटेगरी का बताया है कितनी रैंक चाहिए आपको जेईई मेंस में, ताकि आपका हंड्रेड परसेंट एडमिशन हो जाए इस कॉलेज में। बाकी यहाँ हमारी वीडियो कंप्लीट हो जाती है। वीडियो पसंद आई या इन्फॉर्मेटिव लगी लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन प्रेस कर देना, क्योंकि ऐसी इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं ही लेके आता हूं और डेली लेके आता हूं। और कुछ भी पूछना है बताना हो कमेंट्स में पूछ सकते हो, या फिर इंस्टाग्राम पर भी मेरी इंस्टाग्राम आईडी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, मेरी पर्सनल आईडी है। और मिलते हैं कल की एक और ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियो में।